मित्रों नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, हर हर महादेव। दोस्तों, श्रद्धा मर्डर केस का मोहम्मद अली जिन्ना से क्या कनेक्शन है? ये सवाल सुन करके शायद आपको बड़ा आश्चर्य हो रहा होगा, आपको बड़ी हैरानी हो रही होगी, लेकिन ये बात सच है कि इसका भी कनेक्शन मोहम्मद अली जिन्ना से है। कैसे है? दरअसल ये जो मोहम्मद अली जिन्ना है, ये एक खोजा मुसलमान था और ये जो आफ्ताब है जिसने कि श्रद्धा के 35 टुकड़े किए और लव जिहाद किया और जिसकी जो है कश्मीर से कन्याकुमारी तक 20 गर्लफ्रेंड डेटिंग डेटिंग ऐप्स के जरिए बन चुकी थी, ये आफ्ताब जो है ये भी खोजा मुसलमान है और ये भी मोहम्मद अली जिन्ना का ही एक तरह से वंशज है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जिस आदमी ने इस देश के चार टुकड़े किए, जिसकी वजह से इस देश के चार टुकड़े हुए, पहला पाकिस्तान, दूसरा बांग्लादेश, तीसरा पीओके और चौथा ये जो शेष भारत हमारे पास है। जिस शख्स ने, जिस जिन्ना ने इस देश के चार टुकड़े किए, उसी के जो है वंशज ने, आफ्ताब ने श्रद्धा के 35 टुकड़े किए। ये जो कनेक्शन है, ये, ये सोच करके आपको शायद लग रहा होगा कि मैं आपको क्या गणित समझा रहा हूं, लेकिन आप जरा सोचिए कि जिन्ना एक खोजा मुसलमान था और अगर सारे के सारे जितने भी खोजा मुसलमान थे, अगर वो जिन्ना के साथ ही चले गए होते भारत से, पूरी दुनिया में लगभग साढ़े सात लाख खोजा मुसलमान हैं और इनमें से पाँच लाख जो खोजा मुसलमान हैं वो भारत के अंदर हैं। इनमें से महाराष्ट्र और गुजरात में सबसे ज़्यादा आबादी है खोजा मुसलमानों की। तो अगर ये इतने सारे जो खोजा मुसलमान हैं, अगर ये अपने खोजा जो इनके जो ख्वाजा जो भी हैं भैया, ये मोहम्मद अली जिन्ना, अगर इनके साथ भी अगर ये सारे सारे चले गए होते वहां पाकिस्तान या नहीं गए होते तो नेहरू और गांधी ने इनको भेज दिया होता अगर पाकिस्तान, तो भी श्रद्धा के पैंतीस टुकड़े नहीं होते, क्योंकि तब ये आफ्ताब जो था ये कहीं महाराष्ट्र में पैदा नहीं होता, तब ये कहीं कराची में जन्म इसका होता। लेकिन हमारे देश के जो गांधी नेहरू जो कर्णधार थे आज़ादी के समय, उन्होंने हमारे हिंदुओं के ऊपर इतनी बड़ी समस्याएं लाद दी हैं कि आज भी भारत इसी जो जिहाद है इसके बोझ तले दबा जा रहा है। ये जो जिहाद है, ये जिहाद का जो कुठारा है, कुल्हाड़ा है, ये हिंदुओं की गर्दन पर लटक रहा है गांधी और नेहरू की वजह से, और हमारी बेटियों के साथ इस तरह की नृशंस हत्याएं, हत्याकांड अंजाम दिए जा रहे हैं।
आप सोचिए कि अगर कम से कम श्रद्धा या जो भी इस तरह की लड़कियाँ होती हैं, अगर वो कम से कम हिस्ट्री भी जाने कि इनकी हिस्ट्री क्या है और क्या जिस, जो भी जिससे भी वो इलू इलू करना चाहती हैं, उनका बॉयफ्रेंड कहाँ से ताल्लुक़ रखता है, तो भी कम से कम वो इस तरह की घटनाएँ अंजाम नहीं देती। आप सोचिए कि जिस शख्स ने, जिन्ना ने देश के चार टुकड़े किए, उसके वंशज ने जो है श्रद्धा के पैंतीस टुकड़े कर दिए। तो ये कौन होते हैं खोजा मुसलमान? चौदहवीं सदी के आसपास में एक कोई पीर था जिसका नाम, एक कोई फारसी यानी ईरान का एक कोई पीर था जो कि भारत में आया था, उसका नाम था पीर अल दीन करके नाम था उसका, सदर सदर पीर अल दीन। और चौदहवीं सदी में उसने भारत के बहुत सारे जो खोजा जाति के हिंदू थे उनको ज़बरदस्ती उसने मुसलमान बनाया था या सिखा पढ़ाकर बहला फुसलाकर मुसलमान मुसलमान बनाया था। तो वही लोग जो है बाद में खोजा मुसलमान कहलाए। और ये लोग इस्माइली शाखा के शिया होते हैं, ये लोग इस्माइली शिया को मानते हैं। और ये जो जिन्ना था, इसके जो परदादा थे उसका नाम था जीना भाई। वो ये लोग लोहाना थे और व्यापारी थे। और इसकी जो दादा थे जिन्ना के, वो खुद भी हिंदू ही थे। लेकिन लगभग तीन पीढ़ियों पहले, चार पीढ़ियों पहले ये लोग मुसलमान हुए थे और खोजा मुसलमान हुए थे। तो आप समझिए कि ये जो, ये भी खोजा मुसलमान है आफ्ताब, और इसका जन्म भी महाराष्ट्र में ही हुआ था। इसका जो परिवार है वो महाराष्ट्र के वसई का रहने वाला परिवार है। और अब तक जो इस पूरे, मतलब कुल मिलाकर के आप पूरे कनेक्शन को देखिए तो आपको बहुत आराम से ये बात समझ में आ जाएगी कि आखिर इतिहास को जो लोग भुला देते हैं उनके साथ कितनी बुरी बीतती है। क्योंकि हमने अपने इतिहास को कभी याद नहीं रखा, हमने अपने इतिहास से कभी सबक नहीं लिया। यही वजह है कि पल पल पे हमको इस तरह की जो घटनाएं हैं ये रुला ये रुला रही हैं, ये हम लोगों को परेशान कर रही हैं, हम लोगों को बेचैन कर रही हैं, क्योंकि हमने कभी इतिहास से सबक नहीं लिया। और आज हम फिर जब उस कनेक्शन को देखते हैं तो ये सामने आता है कि एक शख्स जिसने देश के चार टुकड़े किए, उसके जो वंशज हैं उसने श्रद्धा के पैंतीस टुकड़े किए। तो मित्रों, आप ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा आप। नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, हर हर महादेव।